डियर स्टूडेंट्स, मैं Eklavya आज आपको interchange of affirmative and negative sentences part 3 पढ़ाने जा रहा हूं। इसमें हम लोग किसी भी सेंटेंस को affirmative से negative में इंटरचेंज करना सीखेंगे। इस वीडियो में वर्ब टू फेल का प्रयोग कर, अर्थात उपयोग कर या लोप कर, अर्थात गायब कर या हटाकर कुछ वाक्यों का transformation किया जाता है या इंटरचेंज किया जाता है। इससे पहले हम लोगों ने दो वीडियो में दो प्रकार के सेंटेंसों को affirmative से negative में और negative से affirmative में बदलना सीख लिया है। हम लोग दो प्रकार के वाक्यों को दो प्रकार से कहना सीख लिया है। इस वीडियो में हम लोग तीसरे प्रकार के वाक्यों को पढ़ेंगे। इसमें हम लोग टाइप थ्री ए में affirmative से negative में सेंटेंस को इंटरचेंज करना सीखेंगे और टाइप थ्री बी में negative से affirmative में सेंटेंस को इंटरचेंज करना सीखेंगे। तो चलिए हम लोग टाइप थ्री को पढ़ते हैं, इसके बारे में खूब अच्छी तरह जानते हैं। Number 77, she charmed the spectators. इसका हिंदी अर्थ होता है उसने दर्शकों को मोहित किया। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है she did not fail to charm the spectators और इसका हिंदी अर्थ होता है वह दर्शकों को मोहित करने से नहीं चूकी या वह दर्शकों को मोहित करने में असफल नहीं रही। यहां हम देखते हैं एक ही बात को हम लोग दो प्रकार से व्यक्त करते हैं, एक ही बात को हम लोग दो प्रकार से बोलते हैं। अतः हम एक ही बात को दो प्रकार से बोल सकते हैं और अर्थ में भी परिवर्तन नहीं होता है। Number 78, I saw the Red Fort. इसका हिंदी अर्थ होता है मैंने लाल किला देखा। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है I did not fail to see the Red Fort और इसका हिंदी अर्थ होता है मैं लाल किला देखने में असफल नहीं हुआ या मैं लाल किला देखने से नहीं चूका। यहां हम देखते हैं कि जब affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज किया जाता है तो अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात हम एक ही बात को दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं और अर्थ में भी परिवर्तन नहीं होता है। Number 79, I played the game. इसका हिंदी अर्थ होता है मैंने खेल खेला।
जब इस सेंटेंस को affirmative से negative में इंटरचेंज किया जाता है तो सेंटेंस बनता है I did not fail to play the game और इसका हिंदी अर्थ होता है मैं खेल खेलने से नहीं चूका, मैं खेल खेलने में असफल नहीं हुआ। यहाँ हम देखते हैं कि जब सेंटेंस को affirmative से negative में इंटरचेंज किया जाता है तो अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात हम किसी भी बात को दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। Number 80, the juggler performed his feats nicely. इसका हिंदी अर्थ होता है जादूगर ने अपना कर्तव्य अच्छे ढंग से पूरा किया। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है the juggler did not fail to perform his feats nicely और इसका हिंदी अर्थ होता है जादूगर अपना कर्तव्य अच्छे ढंग से पूरा करने से नहीं चूका या जादूगर अपना कर्तव्य अच्छे ढंग से पूरा करने में असफल नहीं हुआ। यहां हम देखते हैं कि जब भी हम किसी भी सेंटेंस को affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात हम किसी भी बात को दो प्रकार से कह सकते हैं, दो प्रकार से बोल सकते हैं और अर्थ में भी किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होता है। Number 81, he broke the door open. इसका हिंदी अर्थ होता है उसने दरवाजा तोड़कर खोल दिया। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है he did not fail to break the door open और इसका हिंदी अर्थ होता है वह दरवाजा तोड़कर खोलने से नहीं चूका या वह दरवाजा तोड़कर खोलने में असफल नहीं हुआ। यहां हम देखते हैं कि जब हम लोग affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज करते हैं तो वाक्य के अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात हम किसी भी बात को दो ढंग से कह सकते हैं, दो ढंग से व्यक्त कर सकते हैं, दो ढंग से बोल सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। है ना कमाल की बात? इस प्रकार के वाक्यों को हम लोग हर एक दिन बोलते हैं, प्रतिदिन बोलते हैं, लेकिन यही जब बारहवीं के कोर्स में आ जाता है तो हम लोग को यह बहुत भारी लगता है, जबकि हम लोग इसको हर दिन बोलते ही बोलते हैं। अतः इसमें उन वाक्यों को मैंने लिखा है जो हम लोग प्रतिदिन बोला करते हैं। Number 82, she will help the poor orphan. इसका हिंदी अर्थ होता है वह गरीब अनाथ की मदद करेगी।
जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है she will not fail to help the poor orphan और इसका हिंदी अर्थ होता है, वह गरीब अनाथ की मदद करने में असफल नहीं होगी या वह गरीब अनाथ की मदद करने से नहीं चूकेगी। यहाँ हम लोग देखते हैं कि जब affirmative से negative सेंटेंस में इंटरचेंज करते हैं तो दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही होता है। दोनों ही वाक्यों का भाव एक ही होता है। अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अतः हम किसी भी बात को दो तरीका से, दो तरह से बोल सकते हैं, दो ढंग से व्यक्त कर सकते हैं और अर्थ में भी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। Number 83 when I am late my mother beats me इसका हिंदी अर्थ होता है, जब मैं देर होता हूँ या जब मैं देर करता हूँ तो मेरी माँ मुझे पीटती है। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है my mother does not fail to beat me when I am late इसका हिंदी अर्थ होता है, जब मैं देर होता हूँ तो मेरी माँ मुझे पीटने में असफल नहीं होती है, या जब मैं देर होता हूँ, जब मैं देर करता हूँ तो मेरी माँ मुझे पीटने से नहीं चूकती है। यहाँ हम देखते हैं कि जब हम लोग affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होता है। अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात हम एक ही बात को, एक ही कथन को दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, दो प्रकार से बोल सकते हैं, दो प्रकार से कह सकते हैं। Number 84 he must have seen the Taj Mahal when he went to Agra. इसका हिंदी अर्थ होता है, जब वह आगरा गया था तो उसने ताजमहल अवश्य देखा होगा। जब इस सेंटेंस को affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है he must not have failed to see the Taj Mahal when he went to Agra. और इसका हिंदी अर्थ होता है, जब वह आगरा गया था तो वह ताजमहल देखने में अवश्य असफल नहीं हुआ होगा, या जब वह आगरा गया था तो वह ताजमहल देखने से अवश्य नहीं चूका होगा। यहाँ हम देखते हैं कि जब affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात हम एक ही बात को, एक ही कथन को दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, दो प्रकार से बोल सकते हैं, दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में भी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। Number 85 learn your lesson well. इसका हिंदी अर्थ होता है, अपना पाठ अच्छी तरह सीखो।
जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है don't fail to learn your lesson well, और इसका हिंदी अर्थ होता है अपना पाठ अच्छी तरह सीखने से मत चूको। यहां हम देखते हैं कि जब किसी affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात हम एक ही बात को दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में भी बदलाव नहीं होता है। यहां हम देखते हैं कि जब पहला सेंटेंस affirmative होता है तो दूसरा negative होता है और दूसरे में हम फेल का यूज करते हैं और फेल के बाद वर्ब से पहले टू का प्रयोग करते हैं। Number 86, he failed to telephone me when I came to Patna. इसका हिंदी अर्थ होता है जब मैं पटना पहुंचा तो वह मुझे टेलीफोन करने में असफल हुआ, या जब मैं पटना पहुंचा तो वह मुझे टेलीफोन करने से चूक गया। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है he could not telephone me when I came to Patna, और इसका हिंदी अर्थ होता है जब मैं पटना पहुंचा तो वह मुझे टेलीफोन नहीं कर सका, या he did not telephone me when I came to Patna, और इसका हिंदी अर्थ होता है जब मैं पटना पहुंचा तो उसने मुझे टेलीफोन नहीं किया। यहां हम लोगों ने देखा कि एक ही सेंटेंस को जो affirmative है हम दो प्रकार से negative बनाते हैं, could not लगाकर या did not लगाकर। और हम यह भी देखते हैं कि यहां तीनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, अर्थात हम किसी वाक्य को तीन प्रकार से भी बोल सकते हैं और अर्थ में भी परिवर्तन नहीं होता है। Number 87, he failed to see me when I came in. इसका हिंदी अर्थ होता है जब मैं अंदर आया तो वह मुझे देखने से चूक गया, या जब मैं अंदर आया तो वह मुझे देखने में असफल हो गया। जब इस affirmative सेंटेंस को हम लोग negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है he could not see me when I came in, और इसका हिंदी अर्थ होता है जब मैं अंदर आया तो वह मुझे नहीं देख सका। इसको दूसरे प्रकार से भी हम लोग negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है he did not see me when I came in, और इसका हिंदी अर्थ होता है जब मैं अंदर आया तो उसने मुझे नहीं देखा। यहां हम देखते हैं कि affirmative सेंटेंस को हम लोग दो प्रकार से negative सेंटेंस बनाते हैं और अर्थ में भी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात एक ही कथन को, एक ही बात को हम लोग तीन प्रकार से भी व्यक्त कर सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। Type 3B, इसमें हम लोग वैसे वाक्यों को पढ़ेंगे जो negative होगा और उसको हम लोग affirmative में इंटरचेंज करेंगे। Number 88, he did not fail to see the Taj Mahal. इसका हिंदी अर्थ होता है वह ताजमहल देखने से नहीं चूका या वह ताजमहल देखने में असफल नहीं हुआ। जब इस सेंटेंस को हम लोग negative से affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है ही सॉ द ताजमहल और इसका हिंदी अर्थ होता है उसने ताजमहल देखा। यहां देखिए दोनों ही वाक्यों का एक ही अर्थ है, वह ताजमहल देखने से नहीं चूका अर्थात उसने ताजमहल देखा। दोनों ही वाक्यों का एक ही अर्थ है, अर्थात आप एक ही वाक्य को दो प्रकार से बोल सकते हैं, दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में भी परिवर्तन नहीं होता है। हम लोगों ने यहां देखा कि किसी भी negative सेंटेंस को हम लोग affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो उसका अर्थ नहीं बदलता है। Number 89, he did not fail to thank him for his help. इसका हिंदी अर्थ होता है मैं उसकी मदद करने के लिए उसको धन्यवाद देने से नहीं चूका या मैं उसकी मदद करने के लिए उसको धन्यवाद देने में असफल नहीं हुआ। जब इस negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है I thanked him for his help और इसका हिंदी अर्थ होता है मैंने उसकी मदद के लिए उसको धन्यवाद दिया। यहां देखिए दोनों ही वाक्यों का एक ही अर्थ है। हम लोग देखते हैं कि जब भी हम लोग किसी negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो उसका अर्थ नहीं बदलता है, अर्थात एक ही बात को हम लोग दो ढंग से व्यक्त कर सकते हैं, दो ढंग से बोल सकते हैं, दो ढंग से कह सकते हैं और अर्थ में भी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। Number 90, he did not fail to appear at the examination. इसका हिंदी अर्थ होता है वह परीक्षा देने से नहीं चूका या वह परीक्षा देने में असफल नहीं हुआ। जब इस negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज किया जाता है तो सेंटेंस बनता है he appeared at the examination. इसका हिंदी अर्थ होता है उसने परीक्षा दी। यहां देखिए दोनों ही वाक्यों के अर्थों में कोई अंतर नहीं है, अतः वह परीक्षा देने से नहीं चूका अर्थात उसने परीक्षा दी। यहां हम देखते हैं कि जब हम लोग negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ में कोई भी बदलाव नहीं होता है, किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अतः हम एक ही कथन को, एक ही बात को दो ढंग से बोल सकते हैं, दो प्रकार से बोल सकते हैं, दो तरीका से कह सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। Number 91, My sister did not fail to respect her teacher. इसका हिंदी अर्थ होता है मेरी बहन अपने शिक्षक का आदर करने से नहीं चूकी, या मेरी बहन अपने शिक्षक का आदर करने में असफल नहीं हुई। जब इस negative सेंटेंस को हम लोग affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है my sister respected her teacher, और इसका हिंदी अर्थ होता है मेरी बहन ने अपने शिक्षक का आदर किया। यहाँ दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, अतः मेरी बहन अपने शिक्षक का आदर करने से नहीं चूकी, अर्थात मेरी बहन ने अपने शिक्षक का आदर किया। दोनों ही वाक्यों के अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं है। दोनों ही वाक्यों के अर्थ में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं है। दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है। अतः जब negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात हम एक बात को दो प्रकार से बोल सकते हैं, दो तरीका से कह सकते हैं और अर्थ में भी परिवर्तन नहीं होता है। Number 92, you did not fail to obey your teachers. इसका हिंदी अर्थ होता है तुम अपने शिक्षकों का आदर करने से नहीं चूके, या तुम अपने शिक्षकों का आदर करने में असफल नहीं हुए। जब इस negative सेंटेंस को हम लोग affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है यू ओबेड योर टीचर्स, और इसका हिंदी अर्थ होता है तुमने अपने शिक्षकों का आदर किया। यहाँ गौर से देखिए, तुम अपने शिक्षकों का आदर करने से नहीं चूके, अर्थात तुमने अपने शिक्षकों का आदर किया। दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है। अतः जब हम negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ वही का वही रहता है, अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अतः हम किसी भी बात को दो तरीका से व्यक्त कर सकते हैं, दो तरीका से कह सकते हैं और अर्थ वही का वही रह जाता है। 93, she did not fail to welcome us. इसका हिंदी अर्थ होता है वह हम लोगों का स्वागत करने से नहीं चूकी, या वह हम लोगों का स्वागत करने में असफल नहीं हुई। जब इस negative सेंटेंस को हम लोग affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है शी वेलकम्ड अस, और इसका हिंदी अर्थ होता है उसने हम लोगों का स्वागत किया। यहाँ दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, अतः हम लोग एक ही बात को दो ढंग से कह सकते हैं। वह हम लोगों का स्वागत करने से नहीं चूकी, अर्थात उसने हम लोगों का स्वागत किया। यहाँ negative सेंटेंस को जब affirmative में इंटरचेंज किया जाता है तो अर्थ वही का वही रहता है, अर्थात एक ही बात को हम लोग दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ भी वही का वही रह जाता है। Number 94, you did not buy the book. इसका हिंदी अर्थ होता है तुमने किताब नहीं खरीदी।
जब इस सेंटेंस को हम लोग negative से affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है you fail to buy the book और इसका हिंदी अर्थ होता है तुम किताब खरीदने से चूक गए। यहाँ दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, अतः तुमने किताब नहीं खरीदी अर्थात तुम किताब खरीदने से चूक गए या तुम किताब खरीदने में असफल हो गए। दोनों ही वाक्यों के अर्थ में कोई अंतर नहीं है, अतः हम लोग एक ही कथन को दो ढंग से कह सकते हैं, दो ढंग से बोल सकते हैं और अर्थ भी वही का वही रह जाता है। Number 95, he did not catch the ball. इसका हिंदी अर्थ होता है उसने गेंद नहीं पकड़ा। जब इस सेंटेंस को हम लोग negative से affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है he failed to catch the ball और इसका हिंदी अर्थ होता है वह गेंद पकड़ने से चूक गया, अर्थात वह गेंद पकड़ने में असफल हो गया। यहाँ भी दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, अतः हम एक ही बात को दो प्रकार से कह सकते हैं। उसने गेंद नहीं पकड़ा अर्थात वह गेंद पकड़ने से चूक गया। यहाँ हम देखते हैं कि जब हम लोग negative सेंटेंस को affirmative इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ वही का वही रह जाता है, अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात एक ही बात को हम लोग दो प्रकार से कह सकते हैं, दो प्रकार से बोल सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोगों ने उन वाक्यों को affirmative से negative और negative से affirmative में बदलना सीखा जिनमें एक प्रकार के वाक्य में फेल टू का प्रयोग हुआ है और दूसरे प्रकार के वाक्य में फेल टू को हटा दिया गया है। फेल टू के बाद वर्ब का पहला रूप आता है, इसको भी हम लोगों ने हर एक वाक्य में देखा और यह भी देखा कि एक ही बात को हम लोग दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, दो ढंग से व्यक्त कर सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। यह बहुत ही बड़ी बात है। इन बातों को आपको अवश्य ही सीख लेनी चाहिए। इसीलिए इन वाक्यों का आप लोग घर पर प्रैक्टिस करें, अधिक से अधिक प्रैक्टिस करें ताकि आपको बोलने में कहीं भी किसी प्रकार का हिचक न हो। डियर स्टूडेंट्स, अब मेरी अगली भेंट आपसे अगले वीडियो में होगी। तब तक के लिए बाय बाय।